Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa. Ninth of January two thousand twenty-four Tuesday का दिन, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की वीकली एक्सपायरी का दिन। कल के दिन मार्केट में भीषण गिरावट थी। Nifty bank was down seven hundred points. आज के दिन आपको ग्रीनरी दिखाई पड़ रही है। Gift Nifty is up one hundred sixteen points. Asian markets में आपको एक से डेढ़ परसेंट की तेज़ी दिखाई पड़ रही है। Although Dow Jones mild negative है, लेकिन दोस्तों आपको ये चीज़ ऑलरेडी बताई गई है कि in the month of January till the you know half of Feb आपको इस तरह की वॉलेटिलिटी डेफिनेटली एक्सपेक्ट करनी चाहिए because of various reasons which have been reiterated time and again. दोस्तों कल के दिन मार्केट में गिरावट थी। Nifty fifty was down around one hundred fifty points. Nifty bank तो करीब करीब सात सौ पॉइंट के आसपास गिरा था। और इस तरह की उथल पुथल से क्या है, प्रीमियम में इंक्रीज होता है, premium rises, premium jumps, and that is the precise reason कि मार्केट में वॉलेटिलिटी को इन्फ्यूज़ किया जाता है ताकि मैक्सिमम प्रीमियम को कलेक्ट किया जा सके। सो, जो लोग ऑप्शन बायर्स हैं टाइम से प्रॉफिट को बुक करें, अपनी पोजीशंस को होल्ड ना करें। जो लोग ऑप्शन राइटर्स हैं थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर्ड रहें, और जो लोग सेफ प्लेयर हैं, जो लोग you know those who can not tolerate this volatility, I think one one and half months आप लोग कहीं पर ब्रेक ले लें या फिर सीखें, क्योंकि अल्टीमेटली मार्केट में एक महीने तो वॉलेटिलिटी डेफिनेटली रहेगी। अब दोस्तों कल के दिन के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, G M R Airports was three and half percent up. इसके अलावा T V S Motors was almost close to three percent up, Hindustan Petroleum two two and half percent, Manappuram Finance was two percent up. Top losers के बारे में बात करें, ऐसा नहीं है कि कल के दिन में गिरावट नहीं हुई। stocks लाइक बंधन बैंक साढ़े सात परसेंट डाउन थे। इसके अलावा Navin Fluorine was five and half percent down, Hindustan Copper was down five and half percent, Aarti Industries was down close to five percent. अब दोस्तों ये सारे के सारे stocks अगर आप देखें तो Bandhan bank, Aarti industries recently अच्छा खासा भागे हैं। पिछले तीन महीने में आरती इंडस्ट्री फोर एट्टी से सिक्स हंड्रेड पहुंच गया है। तो दोस्तों यहाँ पर ये क्या हो रहा है, this is some kind of profit booking which is going on, which is very very logical also, क्योंकि बजट के आने से पहले कुछ प्रॉफिट को निकाल लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है किसी के रेट्स बढ़ा दिए जाए, किसी पे टैक्स बढ़ा दिया जाए। So market remains slightly sceptical, इसलिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग, किसी जगह पर बाइंग, किसी जगह पर एंटिसिपेटेड बाइंग होगी, कहीं पर एंटिसिपेटेड सेलिंग होगी। So this will continue, you should be mentally prepared. दोस्तों बात करें क्रूड ऑयल की, तो क्रूड ऑयल में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी गिरावट थी। अभी फिलहाल वो फ्लैट ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। गोल्ड और सिल्वर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग के शिकार कल के दिन होते हुए दिखाई पड़ रहे थे। Now if you see the currency section, Indian rupee was looking slightly stronger as compare to dollar, है ना, और बाकी सारी करेंसीज के against Indian rupee was looking slightly weak. So the best strategy should be to trade level to level and be stock specific. अगर आप निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं, सो जो आपका लेवल है that is twenty one thousand, twenty one thousand five hundred. अगर ये लेवल ब्रीच होता है, twenty one four fifty is the last support, टूटता है डेढ़ सौ पॉइंट मिलेंगे।
On the contrary ऊपर के लेवल पे twenty one six hundred is the resistance, टूटता है डेढ़ सौ पॉइंट मिलेंगे। So you have to be specific level to level. Market ऊपर जाए नीचे जाए उसे आपको प्रीफिक्सेट नहीं होना है, just stick to the levels and trade accordingly. दोस्तों निफ्टी बैंक के बारे में बात करें, कल के दिन सात सौ नौ पॉइंट की गिरावट थी, क्लोजिंग है four seven four five zero. दोस्तों कल के दिन हम लोगों ने डिस्कस किया था कि forty seven eight hundred is the important support zone. दोस्तों जो कल के दिन सपोर्ट था आज एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो forty seven six hundred is the first resistance, टूटता है तो आपको ढाई सौ पॉइंट मिलेंगे, दो सौ से ढाई सौ पॉइंट मिल सकते हैं। नीचे के लेवल पर दोस्तों forty three forty seven three fifty is the important support level, breach करता है डेढ़ सौ पॉइंट मिलेंगे। So these are the levels which you should be eyeing at and be stock specific and be level specific. कल के दिन एफ I S और डी I S ने ज़्यादा सेलिंग नहीं करी है, ये, ये मैंने आपको कल शाम को भी हाईलाइट किया था। जो आपको लग रहा हो कि एफ I S ने बहुत सेलिंग करी है जिसकी वजह से मार्केट में गिरावट है, the F I Is have bought sixteen crores, D I Is have bought one hundred fifty six crores, लेकिन अपनी जो डेरिवेटिव पोजीशंस हैं, अपना मार्केट में जो बाइंग और सेलिंग है, दस हज़ार करोड़ की कल के दिन बाइंग और सेलिंग हुई है from the side of F I Is. तो इतनी मैसिव बाइंग और सेलिंग से क्या होगा, मार्केट में वॉलेटिलिटी will rise. दोस्तों बात करें जो स्टॉक बैन में बढ़ गए हैं, अब इतनी वॉलेटिलिटी होगी तो स्टॉक में जो ये बैन की लिस्ट है ये धीरे धीरे करके आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। इतने स्टॉक हैं जो कि ऑलरेडी बैन में आ चुके हैं, जिनमें ना तो आप फ्रेश ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं और ना ही ऑप्शन राइटिंग। कल के दिन जो नया एडिशन है वो है बंधन बैंक। अब इनमें already ninety five percent market wide position limit cross हो चुकी है। So you can only trade in cash, इनको आप खरीद सकते हैं but you can not buy option और sell option of these stocks. Uh, इसके अलावा दोस्तों बाय बैक की न्यूज़ कल के दिन बजाज ऑटो में थी, जिसमें कि दस हज़ार करोड़ दस हज़ार के प्राइस पे टेन थाउजेंड पर स्टॉक के प्राइस पे उन्होंने बाय बैक अनाउंस किया है। अभी जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है वो चल रहा है six six nine five zero के आसपास, ऑलमोस्ट फोर्टी थ्री परसेंट के प्रीमियम पे बाय बैक किया जाएगा। लेकिन जो बाय बैक का अमाउंट है, बाय बैक का जो क्वांटिटी है वो छोटा है, स्पेशली फॉर रिटेल ट्रेडर्स। सिर्फ अराउंड सिक्स लाख शेयर्स ही हैं जो कि रिटेल कैटेगरी में रिजर्व्ड हैं। तो ऐसे में दोस्तों हो सकता है स्टॉक में थोड़ी सी पॉजिटिविटी दिखाई पड़े, बट uh, मेरे हिसाब से तो एटलीस्ट बाय बैक बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं दिख रहा है मुझे। बट या you know जो प्रीमियम है वो बड़ा एक्साइटिंग है। मतलब सात हज़ार रुपये का शेयर बाई किया जा रहा है दस हज़ार रुपये में, तो ये प्रीमियम दिख जरूर रहा है बहुत एक्साइटिंग, लेकिन उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में एक्सेप्टेंस रेशियो होगा नहीं। मतलब this is what I presume. Anyway दोस्तों बात करते हैं आयशर मोटर्स की। सो आयशर मोटर्स तीन हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी in Tamil Nadu in over eight years. अभी जो वहाँ पे इन्वेस्टर समिट चल रही है जिसमें कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने भी कमिट किया है कि वहाँ पर वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। Brigade Enterprises thirty four hundred crore, Adani ओ हो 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 forty two thousand seven hundred crore रुपए इन्वेस्ट करेंगे in coming few years in Tamil Nadu.
सो गुजरात और उत्तर प्रदेश के बाद अब तमिलनाडु का भी नंबर आ गया है, जहां पर एक मैसिव इन्वेस्टमेंट आता हुआ दिखाई पड़ रहा है in coming few years. Of course West Bengal ने भी थोड़ा सा भी बीच में ग्रैब किया है। B E M L B E M L को तीन सौ तीस करोड़ रुपए का बड़ा ऑर्डर मिला है फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, जिसके तहत वो mechanical mine field marker provide करेंगे। अब दोस्तों माइन फील्ड क्या होता है, I am sure आपको पता होगा। एक्सप्लोजिव जो कि ज़मीन के अंदर घुसाया जाता है, जिसके ऊपर आप स्टेप अप करेंगे तो पैर will go boom, your leg will blast. So that is the mine field mine mines जो कि ले की जाती हैं। माइन फील्ड you know लोगों के लिए भी लगाई जा सकती हैं, uh, गाड़ियों के लिए भी लगाई जा सकती हैं। So basically mechanical mine field marker तीन सौ तीस करोड़ का ऑर्डर मिला है उनको फॉर फॉर डिफेंस। इसके अलावा गोदरेज इंडस्ट्रीज़ तीन सौ करोड़ uh, का एम ओ you sign किया है विद गुजरात गवर्नमेंट। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कहाँ कहाँ पर और कौन कौन सी कंपनीज़ बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। अब दोस्तों ये जो कंपनीज़ बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रही हैं ये इनके लिए एक रेवेन्यू जनरेशन का मॉडल है, क्योंकि ऑफ कोर्स वहाँ से वहाँ पर जो भी इस्टेब्लिशमेंट सेटअप करेंगे that will you know that capex will help them grow their revenues in coming years ahead. D L F तीन दिन के अंदर तीन दिन के अंदर one thousand one hundred thirteen flat sell किए गए हैं सेवेंटी टू हंड्रेड करोड़ की वैल्यू के। आप समझ लीजिए, इसी से सीधा सीधा समझ लीजिए the kind of revenue, the kind of profitability D L F is going to post in coming quarters. Lemon Tree दोस्तों सेवेंटी फाइव रूम का होटल इन्होंने टेक ऑन किया है इन मेरठ, जो कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में चालू हो जाएगा। लेमन ट्री में दोस्तों मैं पॉजिटिव हूँ, अभी से नहीं, जब स्टॉक सिक्सटी फाइव रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था तभी मैं पॉजिटिव था, स्टॉक जब एट्टी रुपीज़ से ट्रेड कर रहा था तभी भी पॉजिटिव था, आज स्टॉक जब वन हंड्रेड थर्टी पे आ गया है तो भी मैं पॉजिटिव हूँ। अंबुजा सीमेंट को लेकर के दोस्तों Ambuja Cement is going to buy twenty six percent of Sanghi Industry at one hundred twenty one point nine rupees. मेरे हिसाब से पॉजिटिव न्यूज़, क्योंकि अडानी ग्रुप इतना काम कर रहा है रोड रेल इंफ्रास्ट्रक्चर पे कि उसको सीमेंट की इतनी रिक्वायरमेंट है कि दो कंपनियां पूरा नहीं कर पा रही हैं, ए सी सी और अंबुजा पूरा नहीं कर पा रही, तो it requires more and more infrastructure to develop to grow. Metropolis दोस्तों अपने प्राइस को हाई करने वाला है in B to C segment, you should be aware. कुछ नेगेटिव न्यूज़ है। नेगेटिव न्यूज़ ये है कि इंडिगो का जो जो ड्यूटी पे रहते हैं लोग, उनके रेस्ट टाइम को बढ़ाया गया है from thirty six to forty eight hours now. Simple चीज़ है, अगर रेस्ट टाइम बढ़ाया जाएगा तो उनको और भी ज़्यादा मैन पावर की रिक्वायरमेंट होगी। आ, कुछ बड़े इन्वेस्टमेंट्स थे, कुछ stocks में सेलिंग करी है। पाबरा इन्वेस्टमेंट दो परसेंट स्टेक रेन इंडस्ट्री में सेल किया है। मामा अर्थ से thirty two point one seven lakh share sell किए गए हैं। तो ये वो बड़ी एग्जिट्स हैं जो कि हुई हैं। सो टेलीग्राम चैनल दोस्तों अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, you can join our Telegram channel and of course if you want to get closer to us, link is in description, you can sign up और you can contact us on our WhatsApp. कोई भी कन्फ्यूजन होता है दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड We will be able to we will try to help you out with your queries. Nine seven zero seven five three one nine seven nine. तो दोस्तों ये वो stocks हैं जिन पे ये आपकी नज़रें होनी चाहिए, जिनमें कि आज के दिन बड़ी न्यूज़ है और बड़ा एक्शन आता हुआ दिखाई पड़ सकता है। That's all from my side friends, thank you so very much, bye bye.